नमस्कार दोस्तों, ladies and gentleman, boys and girls, आज इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि जो rod लगाते हैं चाहे plate लगाते हैं, ये क्या सभी एक ही तरह के रहते हैं, क्या इसमें डिफरेंट डिफरेंट मेटल रहते हैं, कितना लोग बोलते हैं स्टेनलेस स्टील, कितना लोग Titanium, कौन सा अच्छा रहता है और उसमें क्या डिफरेंस रहता है। तो अंत तक हमारे इस वीडियो से जुड़े रहिएगा। मैं doctor Rameshwar, orthopedic surgeon, entrepreneur, social activist and chairman of Sai group of hospital and Glopia pharma. I am proud father of two son and husband of a lovely woman. Actually जब भी हम लोग जब हड्डी टूट गया तो उसमें या तो rod लगाते, plate लगाते, इसमें भी क्वालिटी रहता है। एक तो Titanium का plate आता है और एक plate आता है स्टेनलेस स्टील का। दोनों ही बेहतर होता है, ऐसा नहीं है कि एक अच्छा होता है दूसरा खराब रहता है। Titanium के साथ ऐसा बोलते हैं लोग कि Titanium जो है वो ज़्यादा बायो कॉम्पिटेंट रहता है, वो शरीर में उसमें एक बेनिफिट ये होता है कि उसमें इन्फेक्शन लगने का चांसेस कम रहता है, तो उसको कितना बार बोलते हैं लोग कि लॉन्ग टर्म रख सकते हैं। लेकिन दोनों में ऐसा कोई नहीं है कि बहुत ज़्यादा डिफरेंस रहता है। अगर कॉस्ट वाइज देखें तो Titanium वाला अगर सौ रुपये का है तो SS वाला उससे आधा या उससे भी कम कॉस्ट का होता है। लेकिन ऐसा एक और भी सवाल पूछते हैं लोग कि क्या ये टूट जाता है क्या Titanium? स्ट्रॉन्ग दोनों मैंने तो देखा हुआ है, Titanium का भी टूटता है और स्टेनलेस स्टील वाला भी टूटता है। ऐसा टूटने का कोई बहुत ज़्यादा डिफरेंस नहीं रहता है, लेकिन एक ही एडवांटेज है कि वो इन्फेक्शन लगने का चांसेस थोड़ा कम रहता है, ऐसा बोला जाता है Titanium के साथ। Titanium के साथ एक और बेनिफिट है कि Titanium का अगर आप rod या plate लगाते हैं तो वहाँ पे आप एमआरआई अगर करने की ज़रूरत होती तो आप करा सकते हैं, लेकिन स्टेनलेस स्टील का लगाने के बाद से आप एमआरआई नहीं करा सकते हैं, क्योंकि स्टेनलेस स्टील एक तरह से आयरन ओर रहता है, तो इसलिए एमआरआई करने से उस वो गर्म भी हो जाता है और एक्चुअली मेटेलिक रहता है, लोहा रहता है, तो इसमें उसमें थोड़ा सा दिक्कत होता है। एमआरआई करने के लिए वो कॉन्ट्रा इंडिकेटेड रहता है। लेकिन बहुत सारा जैसे घुटने के पास फ्रैक्चर हुआ है और घुटने में एसीएल भी चाहे नी में लिगामेंट इंजरी का भी कभी उसमें एमआरआई करने की ज़रूरत होती है, तो वो एमआरआई कराने में दिक्कत होता है अगर वो SS का स्टेनलेस स्टील का आप rod डाले हुए हैं। लेकिन वही आप Titanium का rod डाले हुए हैं तो आप बिल्कुल उसमें एमआरआई भी करा सकते हैं। तो ये दोनों तरह का rod है और उसका कॉस्ट में डिफरेंस भी मैंने बताया, उसके एडवांटेजेस बताए, स्ट्रेंथ के बारे में भी बताया। दोनों लगा सकते हैं, ऐसा कुछ नहीं है। हम लोग तो ज़्यादा अपने जैसे हॉस्पिटल में स्टेनलेस स्टील ही लगाते हैं, लेकिन कोई कोई पेशेंट डिमांड करता है कि नहीं हमको Titanium लगवाना है, तो Titanium भी लगवाते हैं। This is all. I think कि आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा। अगर आपको अच्छा लगा तो इसको लाइक करिए, शेयर करिए, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए। Once again, think healthy, be healthy.